नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, अगर आपके पास भी macbook है और आप अपनी macbook को थोड़ा और बेहतर तरीके से यूज़ करने के लिए कुछ अमेजिंग ऐप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 15 ऐसी ऐप्स जिनको यूज़ करके आप अपनी macbook का और बेहतर फ़ायदा उठा पाएंगे। मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं TechnoAddictsIndia. हमारी इस लिस्ट में सबसे पहली ऐप है Alfred. Alfred दोस्तों एक स्पॉटलाइट रिप्लेसमेंट है जिसमें आप जब अपने मैक की कमांड की को दो बार प्रेस करते हैं तो आपको इस तरीके की एक Alfred की विंडो देखने को मिलती है। इस विंडो से आप किसी भी ऐप को बड़ी आसानी से ओपन कर सकते हैं। Alfred की मदद से आप अपने मैक की सेटिंग्स को भी आसानी से ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा आप डायरेक्टली Alfred की विंडो से ही कुछ भी सर्च कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पर सर्च करते हैं how to meditate और यहाँ पर एंटर को प्रेस करते हैं तो हम डायरेक्टली अपने गूगल के सर्च रिजल्ट पर चले जाते हैं how to meditate के। दोस्तों Alfred का इंटरफेस मुझे यहाँ पर स्पॉटलाइट से थोड़ा बेटर लगता है और दोस्तों इसको यूज़ करने में हमारा काफ़ी टाइम बचता है। नेक्स्ट ऐप है दोस्तों Notion. दोस्तों अगर आप कुछ समय से मैक को यूज़ कर रहे हैं तो आपने ज़रूर इस ऐप के बारे में सुना होगा। Notion एक काफ़ी बढ़िया प्रोडक्टिविटी ऐप है जिसमें आप अपनी पूरी लाइफ को अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। इसमें आप डिफरेंट टेम्पलेट्स को यूज़ कर सकते हैं अपनी लाइफ के डिफरेंट एरियाज जैसे कि पर्सनल, बिजनेस या वर्क के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पर्सनल में आपको यहाँ पर डिफरेंट टेम्पलेट्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर इस गोल्स वाले टेम्पलेट को सिलेक्ट करके अपनी लाइफ के डिफरेंट गोल्स को यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर इस जर्नल वाले टेम्पलेट को भी यूज़ कर सकते हैं डेली जर्नलिंग करने के लिए। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप यहाँ पर स्टूडेंट से रिलेटेड काफ़ी सारे टेम्पलेट देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हैं तो आप यहाँ पर इंजीनियरिंग, ह्यूमन रिसोर्स और मार्केटिंग से रिलेटेड भी काफ़ी सारे टेम्पलेट्स Notion में देख सकते हैं। मैं दोस्तों Notion को अपनी लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए यूज़ करता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा पर्सनल सेक्शन है और यहाँ पर मेरा बिजनेस सेक्शन है। पर्सनल सेक्शन में यहाँ पर मैंने अपने डेली प्लानर को, डेली जॉब्स को और वेलनेस ट्रैकर को सेट किया हुआ है। इसके अलावा बिजनेस सेक्शन में यहाँ पर मैंने अपने डिफरेंट बिजनेसेस को ऑर्गेनाइज किया हुआ है Notion में। दोस्तों Notion की खास बात यह है कि आपके सभी एप्पल डिवाइसेस पर अवेलेबल है और आप अपने iPhone या iPad पर इसके विजिट्स को भी देख सकते हैं। नेक्स्ट ऐप दोस्तों एक पासवर्ड मैनेजर ऐप है जो कि है LastPass। LastPass में दोस्तों आप अपने डिफरेंट ऐप्स और वेबसाइट के पासवर्ड को सिक्योरली सेव कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने सेट किए हुए पासवर्ड को LastPass में सेव कर सकते हैं या फिर LastPass के सजेस्टेड पासवर्ड को भी आसानी से यूज कर सकते हैं।
Lastpass की अच्छी बात यह है दोस्तों कि आप इसको अक्रॉस प्लेटफॉर्म यानी कि एप्पल, एंड्रॉयड और विंडोज़ प्लेटफॉर्म्स पर यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आजकल के समय में जब पासवर्ड ब्रीच काफ़ी नॉर्मल हो गया है तो आप Lastpass जैसी ऐप को यूज़ करके अपने पासवर्ड्स को सिक्योर कर सकते हैं। नेक्स्ट ऐप है दोस्तों एक टू do list app जो कि है Todoist. Todoist दोस्तों मेरी go to to do list app है। इस ऐप में आप नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग की मदद से बड़ी आसानी से अपने टास्क को सेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम एक नया टास्क सेट करते हैं कि रन 10 किलोमीटर्स एवरी डे और यहाँ पर इस टास्क को ऐड कर देते हैं। तो अब ये टास्क दोस्तों हमारा एक रिकरिंग टास्क की तरह यहाँ पर सेट हो गया है। Todoist की दोस्तों एक खास बात मुझे ये लगती है कि आप इसको अपने गूगल कैलेंडर के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो आप जो भी टास्क को यहाँ पर Todoist में सेट करते हैं उनको आप अपने गूगल कैलेंडर में भी देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये ऐप भी आपको अक्रॉस प्लेटफॉर्म देखने को मिलती है। इसके साथ दोस्तों एक और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर हम अपनी लिस्ट को अपनी एप्पल वॉच पर भी देख सकते हैं। नेक्स्ट ऐप है दोस्तों एक फोटो एडिटिंग ऐप जो कि है Pixelmator Pro. Pixelmator Pro दोस्तों एक फोटोशॉप ऑल्टरनेटिव है जिसमें हमें फोटोशॉप की तरह मंथली सब्सक्रिप्शन नहीं देना पड़ता और ये सिर्फ एक वन टाइम परचेज है और ये काफ़ी सस्ती ऐप है यहाँ पर ऐप स्टोर पर। इस ऐप में दोस्तों आप हर तरीके की फोटो एडिटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सारे मेजर फोटो एडिटिंग ऑप्शंस देखने को मिलते हैं जो आपको फोटोशॉप में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस ऐप का बैकग्राउंड रिमूवल टूल बड़े ही अच्छे से काम करता है। तो ये काफ़ी अच्छी फोटो एडिटिंग ऐप है आपके मैक के लिए। दोस्तों अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हैं अपनी मैक में तो मेरे हिसाब से मैक के लिए सबसे अच्छी वीडियो एडिटिंग ऐप है Final Cut Pro. अगर आप थोड़ी एडवांस लेवल की वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो Final Cut Pro मेरे हिसाब से बेस्ट ऐप है आपके macbook के लिए। इसका मेन रीज़न ये है दोस्तों कि ये ऐप्स केवल मैक्स के लिए अवेलेबल है और ये मैक्स के लिए परफेक्टली ऑप्टिमाइज्ड है। तो Final Cut Pro में आप काफ़ी फास्ट वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट ऐप है दोस्तों Setapp। Setapp दोस्तों असल में एक ऐप स्टोर है जिसमें आप कुछ मंथली सब्सक्रिप्शन देकर काफ़ी सारी यूजफुल ऐप्स को यूज कर सकते हैं बिना किसी ऐप के लिए अलग से पेमेंट किए हुए। यहाँ पर आप डिफरेंट कैटेगरीज की ऐप को देख सकते हैं, जैसे कि lifestyle, creativity, developer tools, productivity, education, maintenance और भी काफ़ी सारी कैटेगरीज की ऐप को यहाँ पर देख सकते हैं। ये सारी ही ऐप दोस्तों आपको Setapp के सब्सक्रिप्शन के साथ मिलती हैं और इनमें से किसी भी ऐप के लिए आपको अलग से सब्सक्रिप्शन फीस या पेमेंट नहीं करना पड़ता। इनफैक्ट दोस्तों इस वीडियो में आगे आने वाली कुछ ऐप्स ऐसी हैं जो आपको Setapp के सब्सक्रिप्शन के साथ ही मिलती हैं। अगली ऐप है दोस्तों Timing. Timing में आप अपनी डिफरेंट ऐप्स की यूसेज को चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी लास्ट वन आवर की यूसेज यहाँ पर दिखाई दे रही है कि मैंने यहाँ पर कौन सी ऐप्स को कितनी देर के लिए यूज किया है। इसके अलावा लेफ्ट साइड में इस पैनल में आप देख सकते हैं डिफरेंट कैटेगरीज में यहाँ पर डिफरेंट ऐप्स को असाइन किया गया है।
आप यहाँ पर अपनी डिफरेंट ऐप्स को डिफरेंट कैटेगरीज में यहाँ पर असाइन कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर सोशल मीडिया में ऐप्स को डिफाइन कर सकते हैं, shopping, tech, education and research, reading and writing और ऑफिस एंड बिजनेस। जब आप अपनी डिफरेंट ऐप्स को इन कैटेगरीज में डिफाइन कर देते हैं तो आप बड़ी आसानी से ये देख सकते हैं कि आप कौन सी कैटेगरी की ऐप में सबसे ज़्यादा टाइम दे रहे हैं। तो दोस्तों इस ऐप की मदद से आप उन ऐप्स पर नज़र रख सकते हैं जो आपके हिसाब से अनप्रोडक्टिव हैं और आप उनके टाइम को धीरे-धीरे कम कर सकते हैं। Timing ऐप दोस्तों आपको Setapp के सब्सक्रिप्शन के साथ ही मिलती है। नेक्स्ट ऐप है दोस्तों CleanMyMac X. CleanMyMac एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है आपके मैक को मैनेज करने के लिए। इस ऐप से आप बड़ी आसानी से अपने मैक को क्लीन अप कर सकते हैं। आप यहाँ पर डिफरेंट ऑप्शन देख सकते हैं कि यहाँ से आप अपने सिस्टम के जंक को क्लीन कर सकते हैं, अपनी मेल अटैचमेंट्स को क्लीन कर सकते हैं और ट्रैश बिन्स को क्लीन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप डिफरेंट प्रोटेक्शन के ऑप्शन भी देख सकते हैं, जैसे कि मैलवेयर रिमूवल और प्राइवेसी से रिलेटेड। और दोस्तों इस ऐप की मदद से आप अपने मैक का ऑप्टिमाइजेशन भी कर सकते हैं और मेंटेनेंस से रिलेटेड भी आप यहाँ पर डिफरेंट ऑप्शंस कर सकते हैं, जिसमें आप अपनी ड्राइव की परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकते हैं, एप्लीकेशन के डिफरेंट एरर्स को यहाँ पर रिमूव कर सकते हैं और अपने मैक की सर्च परफॉर्मेंस को भी यहाँ पर इंप्रूव कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन वाले सेक्शन में आप अनइंस्टॉलर की मदद से यहाँ पर किसी भी ऐप को यहाँ से सिलेक्ट करके ऐसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। आप यहाँ पर इन ऐप्स को सॉर्ट बाय नेम या सॉर्ट बाय साइज भी कर सकते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वो कौन सी ऐप्स हैं जो आपके मैक में ज़्यादा स्पेस ले रही हैं। तो अगर आप उन ऐप्स को यूज़ नहीं करते तो आप यहाँ से उनको अनइंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमें अपडेटर का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, जिसमें हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी कौन सी ऐप की अपडेट अवेलेबल है। नॉर्मली दोस्तों हम सिर्फ उन्हीं ऐप्स की अपडेट को यहाँ पर देख सकते हैं जो हमने ऐप स्टोर से डाउनलोड की होती हैं। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ पर हमें मिलता है CleanMyMac X ऐप में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हम डिफरेंट एक्सटेंशंस को भी यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ से अपने एक्सटेंशंस को मैनेज कर सकते हैं। और दोस्तों इस फाइल्स वाले ऑप्शन से हम यहाँ पर फाइल्स को मैनेज कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कौन सी फाइल हमारे मैक में ज़्यादा स्पेस ले रही है। इस सेक्शन से हम यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन सी लार्ज फाइल है हमारे मैक में और कौन सी ऐसी फाइल है जो हम काफ़ी टाइम से हमारे मैक में है और हम उनको यूज़ नहीं करते हैं। यहाँ पर उन सारी फाइल्स की लिस्ट को आप देख सकते हैं जो काफ़ी बड़ी साइज़ की हैं और हमारे मैक में काफ़ी स्पेस ले रही हैं। तो अगर आप उन फाइल्स को यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप उनके फाइल्स को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं और अपनी मैक में स्पेस को क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये काफ़ी यूजफुल ऐप है CleanMyMac X, जो कि हमें यहाँ पर Setapp के सब्सक्रिप्शन के साथ ही मिलती है। नेक्स्ट ऐप है दोस्तों One Switch. One Switch app की मदद से दोस्तों आप अपने मैक में डिफरेंट फंक्शंस को ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पर ये बटन्स ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे मैक के डिफरेंट फंक्शंस के लिए यहाँ पर आपको ये टॉगल्स देखने को मिलते हैं। इन टॉगल्स को ऑन ऑफ करके आप अपने मैक के डिफरेंट फंक्शंस को यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप इस कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करके यहाँ से किसी और फंक्शन के बटन को भी अपने मैक के ऊपर टास्क बार में ऐड कर सकते हैं। ये One Switch ऐप भी दोस्तों आपको अपने Setapp सब्सक्रिप्शन के साथ मिलती है। नेक्स्ट ऐप है दोस्तों एक डाउनलोड मैनेजर ऐप जो कि है Downie.
इस ऐप की खास बात यह है दोस्तों कि आप इसकी मदद से किसी भी वेबसाइट से वीडियो को हाई क्वालिटी में अपने मैक पर डाउनलोड कर सकते हैं। और बढ़िया बात यह है दोस्तों कि Downie ऑलमोस्ट सभी मेजर वीडियो प्लेटफॉर्म्स पर काम करती है। Downie ऐप भी दोस्तों आपको Setapp सब्सक्रिप्शन के साथ मिलती है। नेक्स्ट दोस्तों एक बड़ी ही दिलचस्प ऐप है जो कि है Numi. जब आप दोस्तों अपनी Numi ऐप को ओपन करते हैं तो आपको इस तरीके का एक इंटरफेस देखने को मिलता है। Numi एक बड़ी ही दिलचस्प ऐप है दोस्तों जिसमें आप किसी भी चीज़ की कैलकुलेशन या कन्वर्जन को उसको टाइप करके देख सकते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पर टाइप करते हैं कि वन फुट टू मीटर, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर वन फुट टू मीटर का रिजल्ट देखने को मिलता है पॉइंट थ्री। इसी तरीके से आप यहाँ पर कोई कैलकुलेशन भी कर सकते हैं जैसे कि three plus three. Next app है दोस्तों Unclutter. Unclutter ऐप की मदद से दोस्तों आप अपनी फाइल्स और फोटोज को टेम्परेरीली क्लिपबोर्ड पर प्लेस कर सकते हैं, जिससे आप उन्हें आसानी से कहीं पर भी पेस्ट कर सकें। Unclutter के इंटरफेस को देखने के लिए जब हम अपने माउस को अपने स्क्रीन के टॉप पर ले जाते हैं और नीचे ड्रैग डाउन करते हैं तो हमें Unclutter का ये इंटरफेस देखने को मिलता है। इसमें लेफ्ट साइड में हमें क्लिपबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिलता है। जब हम अपने कंप्यूटर पे किसी टेक्स्ट को कॉपी करते हैं तो वो यहाँ पर इस क्लिपबोर्ड पर आ जाता है। उसके बाद हम इस क्लिपबोर्ड से उस टेक्स्ट को बड़ी आसानी से कहीं पर भी पेस्ट कर सकते हैं। और दोस्तों इस मिडिल वाले सेक्शन में हम यहाँ पर अपने कंप्यूटर से कहीं पर भी किसी फाइल को ऐसे ड्रैग करके इस यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर हम इस फाइल को किसी और फोल्डर में डालना चाहते हैं तो हम उस फोल्डर को ओपन करके यहाँ से इस क्लिपबोर्ड से इस फाइल को ड्रैग करके उस फोल्डर में ऐसे पेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम Unclutter की मदद से बड़ी आसानी से अपने मैक में किसी भी फाइल को एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर पर मूव कर सकते हैं। नेक्स्ट ऐप है दोस्तों 24 Hour Wallpapers. इस ऐप की मदद से दोस्तों आप अपने मैक के वॉलपेपर्स को हर 24 आवर्स में ऑटोमेटिकली चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस ऐप में आपको डिफरेंट वॉलपेपर्स देखने को मिलते हैं और ये वॉलपेपर ऑटोमेटिकली चेंज होते रहते हैं टाइम ऑफ द डे के हिसाब से। तो अगर आप अपने मैक में डिफरेंट वॉलपेपर्स को सेट करना चाहते हैं तो ये ऐप काफ़ी अच्छी ऐप है उस चीज़ के लिए। और दोस्तों ये 24 Hour Wallpapers ऐप भी आपको अपने Setapp सब्सक्रिप्शन के साथ ही मिलती है। और दोस्तों इस लिस्ट में लास्ट ऐप है Evernote. Evernote दोस्तों एक famous note taking productivity app है जिसमें आप नोट्स को ले सकते हैं, टास्क को मैनेज कर सकते हैं और Evernote के वेबसाइट क्लिपर की मदद से किसी भी वेबसाइट को अपने नोट्स में क्लिप कर सकते हैं। Evernote ऐप दोस्तों अक्रॉस प्लेटफॉर्म काम करती है, तो आप अपने मैक में किसी भी नोट को Evernote में ले सकते हैं और उसके बाद अगर आप उस नोट को अपने विंडोज़ पीसी में या फिर अपने किसी एंड्रॉयड डिवाइस में एक्सेस करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी वो 15 ऐप्स जो I am sure आपके मैक के लिए काफ़ी यूजफुल साबित होंगी। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।